तो gadar 2 के साथ वही हुआ जिसका डर था। ये movie पूरा नॉस्टैल्जिया पर खेलने की कोशिश कर रही थी, इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो इसकी कहानी बताओ तो वही व्हाट्सएप पर जो चल रही थी कि तारा सिंह अपने बेटे को पाकिस्तान लेने जाएगा, वही सेम कहानी है। पाकिस्तान इंडिया का वॉर होता है, उसमें तारा सिंह लड़ने को जाता है, उसके पीछे उसका बेटा तारा सिंह को लेने पाकिस्तान जाता है, लेकिन तारा सिंह इंडिया में आता है और तारा सिंह का बेटा पाकिस्तान में फंस जाता है। तो फिर तारा सिंह उसके बेटे को लेने जाता है और आखिर में लेके आता है। सिंपल शब्दों में बोलूँ तो anil sharma को अपने बेटे को लॉन्च करना था तो किसी और movie से करना चाहिए था। gadar जैसे एक आईपी जिससे लोग जुड़े हुए हैं, उसमें anil sharma ने अपने बेटे को लॉन्च किया। और ये anil sharma को भी बताया कि gadar की मेन आईपी सनी देओल है, उसके बावजूद अपने बेटे को ज्यादा स्क्रीन टाइम दिया। और ये मैंने gadar के ट्रेलर review में ही कहा था कि अगर सनी देओल को ज्यादा नहीं दिखाओगे तो ये movie वर्क नहीं करेगी। तो सबसे पहले बात करूँ इसकी निगेटिव की, तो उत्कर्ष शर्मा की एक्टिंग में कहूँगा जो परफॉर्मेंस देना चाहिए था वो नहीं दिया है, लेकिन ठीक ठाक है, काम चल जाता है, इतना भी खराब नहीं है। लेकिन अब ये बोलने पर इतना भी बोलूंगा क्योंकि लोग ट्रोल कर रहे हैं अर्जुन कपूर, जाह्नवी कपूर इनके बारे में क्यों नहीं बोलते, तो उनकी भी एक्टिंग खराब ही होती है और उनको भी बहुत चांस मिले, वो इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो भी कर नहीं पा रहे। और इसकी पीआर मार्केटिंग टीम ने जितनी मेहनत gadar 2 को मार्केट करने के लिए की है उतनी मेहनत इनको अच्छी movie बनाने के लिए करनी चाहिए थी। और बजट कम है मैं मानता हूँ, लेकिन 15 करोड़ में कंतारा जैसी movie बनी है और कंतारा का देखोगे तो फर्स्ट हाफ एवरेज ही था, लेकिन कंतारा के क्लाइमेक्स ने उस movie को मास्टरपीस बना दिया। और दूसरे नेगेटिव पॉइंट की बात करूँ तो सनी पाजी को कम स्क्रीन टाइम देना, क्योंकि लोग उनके लिए ये movie देखने जा रहे थे। और पॉजिटिव की बात करूँ तो जो है 1971 का एरा दिखा है वो फील होता है movie में, मतलब जिस तरह सेट्स लगाए या फिर लोकेशन चूज किए वो उस टाइम का एरा हमें फील करवाता है। और उन्होंने आर्मी के सपोर्टिंग एक्टर्स के लिए एक एकेडमी को चुना था, इंदौर फिजिकल एकेडमी। वो भाई सब इतने होशियार है, आधे से ज्यादा सीन तो मैंने इस movie के उन्हीं के यूट्यूब शॉर्ट्स पर देख लिए होंगे। तो इनको भी इसका ख्याल रखना चाहिए था कि इनके movie के सीन्स फिल्म रिलीज होने से पहले लीक हो रहे थे और वो सारे मेन फाइट सीन थे। बाकी नॉस्टैल्जिया पर खेलने की कोशिश की है मेकर्स ने। और मैं कैश ग्रैब नहीं कहूंगा इस movie को, क्योंकि डायरेक्टर को और सनी देओल सभी को एक लंबे समय बाद एक हिट movie चाहिए थी, ameesha patel हो, और डायरेक्टर को अपने बेटे को लॉन्च भी करना था, तो इसके लिए उन्होंने ये movie बनाई। लेकिन ओवरऑल movie मैं कहूँगा ठीक ठाक है। movie में काफी क्राउड था, काफी लोग देखने को आए थे और इससे पता चलता है कि लोग कितने कनेक्ट है इसके पहले पार्ट से। और मैं पर्सनली इस movie के लिए तब हाइप हुआ जब सनी देओल अपने बेटे से पाकिस्तान में मिलते, तब किधर इस movie में जाना है। हाँ, लेकिन मैं ये बात भी कहूंगा कि जो बुजुर्ग लोग होते हैं, जो बड़े बुजुर्ग लोग, उनको ये movie अच्छी लगेगी और शायद इसलिए भी ये movie कमाई कर सकती है, क्योंकि फैमिली एंटरटेनर के तौर पर ये movie अच्छी है, वन टाइम वॉच है। पर्सनली मैं कहूंगा ओटीटी के लिए ये movie सही है, लेकिन जो भी लोग अपने फैमिली के साथ देखना चाहते हैं वो जरूर इस movie को देखने जा सकते हैं। और मैं कोई हेटर नहीं हूँ gadar 2 का, मैंने gadar 1 पर अच्छी खासी रिसर्च करके वीडियो बनाए हैं, तो वो भी चाहे तो जाके देख लो। उसमें मैंने इतने तक बता दिया है कि किन किन लोगों ने gadar 1 movie को प्रोपेगेंडा बताया था। gadar 2 की एक बात मुझे और अच्छी लगी कि जहाँ पर लास्ट में एक्शन सीन्स थे वहाँ पर डायलॉग्स अच्छे थे और हो सकता है लास्ट का जो 45 मिनट्स है उसकी वजह से ये movie काफी लोगों को पसंद आए और उसी की वजह से मुझे भी ये movie अच्छी लगी। लास्ट के सिर्फ 45 मिनट्स जब सनी देओल आए, जिसके लिए मैं ये movie देखने को गया था। बाकी आप कमेंट कर कर बताएं आपको ये movie कैसे लगी।